शुरू करते हैं। आसान सा क्वेश्चन पहला है कि राजस्थान में सबसे कम भूभाग जो है वो किस प्रदेश का है? और राजस्थान के पूरे भूभाग में सबसे कम है वो पहाड़ी प्रदेश आता है, पहाड़ी एरिया अरावली पर्वतमाला। तो राइट आंसर आपका एक नंबर इसका सही है। एक बार लाइक कर दो सारे के सारे। दूसरा है कि जरगा पर्वत जो है वो राजस्थान के कौन से जिले में है? जरगा पर्वत है उदयपुर जिले में, झीलों की नगरी में। उदयपुर शहर की स्थापना की थी उदय सिंह ने 1559 में, आपको याद होगा। तीसरा आपका है कि रण क्षेत्र बाहुल्य जिला कौन सा है, किस जिले में सर्वाधिक रण क्षेत्र आता है? तो ये आता है पश्चिमी राजस्थान के जैसलमेर जिले में, सी आपका सही है। चार नंबर है कि अरावली का जो तारागढ़ शिखर है वो कौन से जिले में है? ये मध्य अरावली में आता है। मध्य अरावली का सर्वाधिक विस्तार अजमेर जिले में है, तो तारागढ़ है वो भी अजमेर जिले में है, सी आपका सही आंसर। अजमेर की स्थापना की थी अजय राज ने 1113 में, उन्होंने ही अजमेर को चौहानों की राजधानी भी बनाया था, याद है आपको शायद। चलिए पांच है कि राजस्थान के किस भौतिक प्रदेश का सर्वाधिक विस्तार है? सबसे ज़्यादा विस्तार है पश्चिमी मरुस्थल का, जो कि पूरे क्षेत्र में लगभग दो तिहाई भागों में है, यानी लगभग इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत में है ये। छह है कि राजस्थान के किस क्षेत्र में कुंड और हल रेखा के अवशेष मिले हैं? कुंड और हल रेखा के अवशेष मिले हैं कालीबंगा में। कालीबंगा जो है ये हनुमानगढ़ जिले में गगन नदी के किनारे पर है। इसकी खोज की थी अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ बावन तिरपन में। उससे भी पहले सबसे पहले इसको देखा था टेसी एल पी टेसीटोरी जो है उन्होंने देखा था, तो डी आपका राइट आंसर। सात है कि राजस्थान से प्राप्त अशोक का भाब्रू बैराट शिलालेख किसे संबोधित है? यह है पुरोहितों को। देखिए ये अशोक से रिलेटेड है। बैराट सभ्यता जो कि जयपुर में वहां पर मिले थे दो शिलालेख, बाबरू का शिलालेख और बैराट शिलालेख। बाबरू का शिलालेख खोजा था कैप्टन बर्ट ने और बैराट सभ्यता बैराट का शिलालेख खोजा था एसीएल कार्लाइल ने। एसीएल कार्लाइल कौन थे? वही थे जिन्होंने राजस्थान में सबसे पहले सर्वेक्षण की शुरुआत की थी अठारह सौ इकहत्तर में। क्वेश्चन नंबर आठ आपका है कि राजस्थान के में स्थित मत्स्य प्रदेश के एक राजा जिन्होंने महाभारत युद्ध में युधिष्ठिर की तरफ से लड़े थे और वीरगति को प्राप्त हुए थे, ये थे विराट राजा, जो विराट सभ्यता जिसको विराटनगर कहते हैं, वहाँ के राजा थे विराट, जिन्होंने भाग लिया था। नौ है कि राजस्थान के अधिकांश भाग पर गुप्त वंश का आधिपत्य स्थापित करने वाले शासक कौन थे? राजस्थान पर एक टाइम पर गुप्तों का शासन रहा था और गुप्तों में जो अधिकार किया था गुप्त वंश के शासकों में वो थे चंद्रगुप्त द्वितीय। यहाँ से एक चीज़ याद रखनी है, भरतपुर में एक जगह है नो, जो कि पुरातात्विक स्थल है, यहाँ से गुप्त वंश के सिक्के मिलते हैं और गुप्त वंश के सिक्कों में सबसे ज़्यादा मिले थे चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के सिक्के सबसे ज़्यादा मिलते हैं वहाँ से। दस है कि राजस्थान का वह स्थान जहाँ से पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं, ये बागौर जिले से। बागौर सभ्यता आती है भीलवाड़ा जिले में, जो कि मध्य पाषाण काल का एक स्थल है, यहाँ से पशुपालन के और कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं। ग्यारह नंबर है कि राजस्थान में गणराज्य व्यवस्था को सदा के लिए समाप्त है वो किसने किया था? ये किया था हुणों ने। हुणों ने भी राजस्थान में आक्रमण किया था, अगर आपको याद है। और यहाँ पे एक चीज़ और याद रखिए, एक हूण शासक थे मिहिरकुल, उन्होंने विराट सभ्यता पर आक्रमण किया था, उसको विध्वंस कर दिया था विराट सभ्यता को, दशरथ शर्मा के अकॉर्डिंग। तो बी आपका राइट आंसर।
ग्यारह है कि महाजनपदों में राजस्थान में महाजनपद कौन कौन से हैं? मत्स्य जनपद भी था और अवंती जनपद भी था, दोनों ही सही है, तो ए बी आपके राइट आंसर, सी हो जाएगा सही आंसर। अगला है कि राजस्थान में खेल जगत का सर्वोच्च सम्मान दिया जाता है। सबसे बड़ा सम्मान जो है वो है राजस्थान खेल रत्न अवार्ड है, तो डी आपका सही है। पंद्रह नंबर, राजस्थान में लिम्बाराम खिलाड़ी हैं, इनका संबंध वो किस खेल से है? वो तीरंदाजी से रिलेटेड है, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि किस नदी को ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी माना जाता था? सबसे पवित्र नदी सरस्वती नदी को, एक number right answer. Question number इक्कीस बाईस कि सिकंदर महान के आक्रमण के समय पंजाब से राजस्थान में स्थानांतरण करने वाली जातियां कौन सी थी? जब सिकंदर ने आक्रमण किया था तो पंजाब से कुछ जातियां राजस्थान में आ गई थी, कौन कौन सी? तो ये सारी जातियां आई थी। यहाँ पर चीज़ें याद रखनी है, क्या क्या रखनी है। शिवी जाति आई थी जिन्होंने शिवी जनपद था, शिवी जनपद की राजधानी थी नगरी, जिसको मध्यमिका कहते थे, ये चित्तौड़गढ़ में है और नगरी से ही शिवी जनपद के सिक्के मिलते हैं। अर्जुनायन, ये अर्जुन के वंशज माने जाते हैं, ये पूर्वी राजस्थान में भरतपुर अलवर का जो एरिया है वहाँ पर आई थी। योधेय, योधेय कहा जाता था गंगानगर हनुमानगढ़ को, तो गंगानगर हनुमानगढ़ जिले में ये थी। पहले वहाँ पर कुषाणों का शासन हुआ करता था, कुषाणों के कुषाणों को इन्होंने ही हराया था। और अगर आपको याद है गंगानगर में एक सभ्यता है रंगमहल, जहाँ से कुषाणों के सिक्के मिले हैं, कनिष्क प्रथम के और द्वितीय के सिक्के मिलते हैं। मालव जो है ये आए थे जयपुर के आसपास के भूभाग में, यानी इनकी राजधानी थी नगर। नगर वर्तमान में टोंक में आता है, और नगर से और रेड सभ्यता जिसको टाटा नगर कहते हैं, ये भी इन टोंक में है, वहाँ से मालव जनपद के सिक्के मिलते हैं। तो ये जयपुर के आसपास के भूभाग में, जयपुर का टोंक का अजमेर के भूभाग है, वहाँ पर मालव जनपद था राजस्थान में। तो चारों को अलग अलग याद रखिए। तेईस नंबर आपका है कि राजस्थान में खेलों के विकास के लिए नेहरू युवा युवा केंद्र की शुरुआत कब हुई थी? नेहरू युवा केंद्र की शुरुआत हुई थी चौदह नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर को, डी आपका सही है। चौबीस नंबर कि राजस्थान में खेलों के विकास के लिए और खिलाड़ियों को प्रोत्साहन करने के लिए राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद का गठन किया गया था। और क्रीड़ा परिषद का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था। नेक्स्ट आपका है कि राजस्थान में बास्केट की बास्केटबॉल की शुरुआत कब होती है? ये हुई थी उन्नीस सौ अड़तालीस में। और अगला आपका है कि राजस्थान का राजकीय खेल बता दीजिए। अभी पढ़ा था बास्केटबॉल उन्नीस सौ अड़तालीस में शुरुआत होती है, तो डी आपका सही है। सत्ताईस है कि राजस्थान में खेल कूद का सामान है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर बनाया जाता है? खेल कूद की सामग्री बनती है हनुमानगढ़ जिले में, सी आपका राइट आंसर। अट्ठाईस है कि राजस्थान में क्रिकेट की शुरुआत जो है प्रारंभ है वो कौन से जिले से होती है? क्रिकेट की शुरुआत हुई थी अजमेर जिले से, एक नंबर आपका सही है। ट्वेंटी नाइन है कि राजस्थान में अर्जुन पुरस्कार के समान कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? अर्जुन पुरस्कार के समान पुरस्कार दिया जाता है महाराणा प्रताप पुरस्कार, एक नंबर आपका राइट आंसर। चले तीस नंबर कि राजस्थान में खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी, इसकी शुरुआत कब होती है? खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में, नाइनटीन नाइन्टी फोर, सी आपका सही है।
इकतीस नंबर की राजस्थान में लिम्बाराम जो है वो किस खेल में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की थी? हालांकि क्वेश्चन कर चुके हैं, रिपीट हुआ है तो सारे ही सही कर दीजिए। तीरंदाजी से रिलेटेड है, सी आपका सही है। क्वेश्चन नंबर आपका बत्तीस कि राजस्थान में सती प्रथा सबसे पहले और कन्यावध रोकने का प्रयास, प्रयास बताना है ना कि गैरकानूनी, और ये जयपुर में हुई थी, सी आपका सही है। तैंतीस है कि राजस्थान में एकीकरण के सप्तम यानी सातवें चरण में कौन कौन से क्षेत्र शामिल किए गए थे? सातवां चरण हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, इसमें अजमेर को मिलवाया गया था और सिरोही की आबू देलवाड़ा तहसील को मिलाया गया था। यहाँ पर याद रखना है सिरोही का विलय हुआ था छठे चरण में, लेकिन उस टाइम पर आबू देलवाड़ा तहसील को बम्बई में मिला दिया गया था और वापस सातवें चरण में राजस्थान में विलय हुआ था उसका। चौंतीस है कि राजस राजप्रमुख का पद को समाप्त करके राज्यपाल का पद नाम कब दिया गया था? और ये उन्नीस सौ छप्पन में राजप्रमुख का पद समाप्त कर दिया गया था। मानसी द्वितीय आपको याद होंगे, जयपुर के शासक थे। ये बताना है कि वरीत राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन बने थे? वरीत राजस्थान के प्रधानमंत्री बने थे हीरालाल शास्त्री जी, सी आपका सही है। छत्तीस है कि राजस्थान में एकीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत कब हुई थी? शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ अड़तालीस से, सत्रह अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस मत्स्य संघ बना था। अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और अलवर का जो नीमराना ठिकाना था उसको मिलाकर ये संघ बना था, के मुंशी की सिफारिश पर आपको याद है, ठीक है। चलिए ये बताइए कि इनमें से कौन सा स्थल अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? तो जयपुर में नहीं हुई थी, अजमेर में भी क्रांति हुई थी, नीमच में हुई थी, आवा में भी हुई थी, तो डी आपका सही है। उनचालीस आपका है कि राजस्थान में विख्यात इतिहासकार जो एक समाज सुधारक भी रहे थे, तो ये थे हरविलास शारदा जी। हरविलास शारदा जी एक इतिहासकार भी थे, समाज सुधारक भी थे। उन्होंने एक एक्ट भी बनाया था, शारदा एक्ट, उन्नीस सौ उनतीस में आया था, जो लागू हुआ था एक अप्रैल उन्नीस सौ तीस को, ठीक है। बाल विवाह को लेकर आपको याद है तो कहाँ से बिलोंग करते थे राजस्थान में? अजमेर से बिलोंग करते थे ये। क्वेश्चन नंबर चालीस है कि राजस्थानी रियासतों में सबसे पहले किस रियासत में प्रजामंडल की शुरुआत हुई थी? सबसे पहला प्रजामंडल बना था जयपुर का, कब? उन्नीस सौ इकतीस में बना था, हालांकि बाद में इसका पुनर्गठन हुआ था छत्तीस में, इकतीस में बना था ये, और कपूरचंद पाटनी की अध्यक्षता में बना था, बाद में बूंदी की स्थापना हुई थी। चलिए नेक्स्ट आपका है कि राजस्थान में पत्रकारिता के भीष्म पितामह कौन कहलाते हैं? ये पंडित झाबरमल शर्मा जी को कहते हैं, एक आपका सही है। क्वेश्चन नंबर आपका बयालीस कि राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत कहाँ से हुई थी? नसीराबाद की छावनी से हुई थी। कब हुई थी? अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन को, और बाद में तीन जून को नीमच में हुई थी। अगला है कि राजस्थान में राजनीतिक चेतना का सर्वप्रथम जन्म देने वाले कौन थे या जन्मदाता कौन है? यह अर्जुनलाल सेठी जी, वर्धमान विद्यालय की स्थापना की थी और ये जयपुर से बिलोंग करते थे, एक नंबर आपका सही है। अगला है कि कितने रजवाड़े और राज्यों को मिलाकर एकीकरण बना था, राजस्थान का एकीकरण हुआ था? तो उन्नीस रियासतें थीं, तीन ठिकाने थे और एक केंद्र शासित प्रदेश था, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा।
अगला है कि वर्धा में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कब हुई थी? वर्धा आता है महाराष्ट्र में, जहाँ पर विदेशी पथिक इन्होंने मिलकर राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की थी 1919 में। अगले ही साल 1920 में यह ट्रांसफर हो गया था अजमेर में, तो 1920 में ये आता है अजमेर में, स्थापना हुई थी 1919 में। अगला है कि मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? अगर आपको याद है हरिपुरा का अधिवेशन हुआ था 1938 में सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में, ठीक है। उसी अधिवेशन के बाद में नॉर्मली पहला जो प्रजामंडल बना था मेवाड़ प्रजामंडल ही बना था, ठीक है, सॉरी मेवाड़ प्रजामंडल बना था 24 अप्रैल 1938 को और माणिक्यलाल वर्मा की अध्यक्षता में बना था। अगला है कि वीर भगत समाज की स्थापना किसने की थी? वीर भगत समाज की स्थापना की थी विजय सिंह पथिक ने। विजय सिंह पथिक जिनका मूल नाम था वो था भूप सिंह, ठीक है। किसान आंदोलन के जन्मदाता माने जाते हैं ये, और बिजोलिया किसान आंदोलन में भी उन्होंने भाग लिया था। उदयपुर सॉरी ये उत्तर प्रदेश से थे ये, बुलंदशहर में इनका जन्म हुआ था। अगला आपका है कि स्वतंत्रता सेनानी और शहीद सागरमल गोपा कहाँ के निवासी थे? सागरमल गोपा जैसलमेर के थे। गोपा यानी गोपा परिवार जो है वो भाटी राजवंश के राजपुरोहित हुआ करते थे और अंतिम शासक थे भाटी राजवंश के जौहार सिंह, अगर आपको याद है, अंतिम शासक रहे थे। उन्हीं के शासनकाल की घटना है और इन्होंने दो पुस्तकें लिखी थी, जैसलमेर में गुंडा राज और आज़ादी की दीवाने। उसी की वजह से इनको गिरफ्तार कर लिया गया था। एक पुलिस अधिकारी थे गुमान सिंह, उन्होंने इनको गिरफ्तार किया था और बाद में ये इनको मिट्टी का तेल छिड़कर जिंदा जला दिया था। तो किसके शासनकाल में घटना हुई थी ये भी याद रखिए और पुस्तकों के नाम भी याद रखिए। ये बताइए लॉर्ड हेस्टिंग्स संधि स्वीकार करने वाली पहली रियासत कौन सी थी? सबसे पहले संधि की थी करौली रियासत ने, एक नंबर आपका राइट आंसर। करौली के बाद में कोटा ने की थी और सबसे लास्ट में की थी सिरोही रियासत ने। अगला है कि अठारह सौ सत्तावन में आउवा में किस ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट की हत्या कर दी गई थी? हत्या हुई थी मोक मेसन की। अगर आपको याद है इनका सर काट कर आउवा के किले पर लटका दिया गया था। एक युद्ध हुआ था चेलाबास का युद्ध 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को, जिसको गोरे काले का युद्ध भी कहते हैं। एक साइड में क्रांतिकारी थे ठाकुर कुशाल सिंह नेतृत्व कर रहे थे, दूसरी साइड में मोक मेसन थे और लॉरेंस भी थे, जॉर्ज पॉट्रिक लॉरेंस जो उस टाइम के राजस्थान में एजीजी थे। तो उनके मिलकर युद्ध हुआ था जिसमें हार गए थे ये और मोक मेसन मारा गया था। चलिए ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन और कितने सही किए हैं कमेंट करके बता दो और पीडीएफ ले लेना इसकी ताकि रिवीजन हो सके। कहाँ से लेनी है? टेलीग्राम चैनल से। लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से सर्च करना या फिर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है तो वहाँ से डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम का भी लिंक है, अगर आप यूज़ करते हैं तो वहाँ पर भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि नई नई अपडेट है वो आपको मिलती रहेगी। तो कर दीजिए एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ। Thank you.